हेलो बच्चो आपका मेरे चैनल साइलेंट राइटर में बहुत-बहुत सागत है आज हम लोग पंक्चुएशन मार्ग की बात करने वाले हैं तो पंक्चुएशन मार्ग क्या होता है चले देखते हैं पंक्चुएशन is the use of different marks like comma, full stop, question mark, exclamation mark, etc. to make the meaning of a sentence more clear जिब भी हम लोग English language में कुछ लिखते हैं तो बहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कुछ punctuation mark का use करते हैं जिसे कि हमारे जो sentence का जो meaning है वो ज़्यादा clear हो जाए तो आईए हम कुछ ऐसी punctuation mark को देखते हैं इसमें पहला है full stop, full stop का हम लोग कभी यूज करते हैं to show when a sentence is finished जिब कोई sentence खतम होने वाला होते हैं तो हम लोग उसके लिए full stop का use करते हैं example देखते हैं I am I am grateful to Miss Anamika देखिए यह sentence था यह खतम हो तो हमने इदर full stop लगा दिया अब इसमें दूसरा है comma तो comma क्या होता है to show a little pause in a sentence जिब हम लोग कोई sentence लिख रहे होते हैं उसमें अगर छोटा सा pause की ज़रत होते हैं तो हम लोग वहां पर comma लगाते हैं अब हम एक एक जामपल की बात करते हैं जैसे semi comma bring your file तो हमने comma लगाया यहां पर हमें छोटा सा pause रहे था तो चले अब तीसरा देखते हैं इसमें तीसरा है question mark question mark क्या होता है to show that someone is asking a question हम यह दिखाने के लिए कि कोई सवाल कर रहा है आइए इसमें example देखते हैं example है how do you go to school तो यह question था यहां देखे question mark लगा हुआ है अब चले इसमें चौथा देखते हैं इसमें चौथा है exclamation mark exclamation mark क्या होता है to show to show someone is excited excited surprised surprised or anger और किसी को excited surprised hurt यह एंगर दिखाना हो तो ऐसी जगह पे हम लोग exclamation mark का use करते है आइए example देखते है जैसे example है ौच तो यह आउच के बाद हमने एक exclamation mark लगाया तो यह था use of exclamation mark आईए अब इसमें next देखते हैं इसमें अगला है apostrophe apostrophe क्या होता है to show possession contraction contraction इसमें example देखते है example है लताज देखिया apostrophe है लताज voice is very sweet इसमें next देखते है इसमें next है quotation mark quotation mark क्या होता है to show what someone is is talking example देखते है example है I said ये हो गया quotation फिर this is my book तो ये हो गया quotation mark तो ये थे हमारे punctuation thank you है है पिर झाल क्या Jewel